Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूं taruna. मैंने अपने चैनल के ऊपर प्रेगनेंसी की Week-by-Week एक सीरीज स्टार्ट किया है, जिसके अंदर मैं Week-by-Week baby का डेवलपमेंट में क्या चेंजेस हुए हैं, हमें अपनी बॉडी के अंदर क्या डिफरेंट फील हो रहा है, मेरा खुद का पर्सनल एक्सपीरियंस, वो सब कुछ शेयर करती हूँ। तो वीक 5 में हमें बेसिकली पता लगता है कि हम प्रेग्नेंट हैं। तो वीक 5 से लेके वीक 10 तक का मैं सब कुछ डाल चुकी हूँ और आज मैं आपसे बात करूँगी Week 11 यानी कि 11वें सप्ताह के अंदर बेबी के डेवलपमेंट के हिसाब से क्या बेबी के अंदर चेंजेस होते हैं, क्या बेबी का साइज एंड ऑल होता है और एज ए मदर हम लोगों को क्या हमारे बॉडी के अंदर Symptoms फील होते हैं। तो आज मैं आप लोगों से इसके बारे में आगे बात करूंगी। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं बेबी की। तो बेबी के डेवलपमेंट के अंदर इस हफ्ते क्या चेंजेस हुए हैं, उसके अंदर सबसे पहले क्या होता है कि जो बेबी की जो लेंथ है, बेबी का जो हाइट है, वो इस टाइम पे 4 से 5 सेंटीमीटर तक का होता है और जो बेबी का साइज़ है वो होता है एज ए स्ट्रॉबेरी के जितना। और जो बेबी का वेट है वो इस हफ्ते के अंदर होता है 5 से 7 ग्राम इतना। तो एक स्ट्रॉबेरी के जितना 5 से 7 ग्राम का आपका बेबी हो चुका है इस टाइम पे। और अगर हम बात करें कि बेबी के ऑर्गन्स डेवलपमेंट के बारे में, तो ऑर्गन्स डेवलपमेंट के अंदर इस टाइम पे बेबी के काफ़ी सारे ऑर्गन्स जो हैं वो ऑलरेडी बनने स्टार्ट हो गए हैं, काम भी करने स्टार्ट हो गए हैं। अगर हम ब्रेन की बात करें, उसके इंटेस्टाइन की बात करें, उसके हार्ट की बात करें, तो ये सब प्रॉपर फंक्शनिंग स्टार्ट हो चुकी है ऑलरेडी। तो जब हमारा बेबी पेट के अंदर होता है तो उस टाइम पे जो उसका हेड होता है वो उसकी पूरी बॉडी के कंपैरेटिवली काफ़ी बड़ा होता है। तो इस वीक के अंदर क्या होगा कि जो हेड है वो अभी भी है तो बड़ा ही, लेकिन थोड़ा सा प्रोपोर्शनल होने की कोशिश करेगा इस वीक के अंदर से। उसके अलावा इस वीक में क्या होता है कि जो बेबी का पहले हाथ था वो ऐसे वेब फॉर्म में होता है, वेब फॉर्म में कि यहाँ से यहाँ से यहाँ से सब जगह से उसके अंदर ऐसे नेट सी होती हैं। लेकिन इस वीक से क्या है कि वो हमारी तरह से अलग-अलग फिंगर्स हो जाएंगी, उसके टो के नेल्स और ये सारे जो नेल्स हैं वो भी बनने स्टार्ट हो जाएंगे। सोचने में ही कितना क्यूट लगता है। और अगर बेबी गर्ल है तो उसका जो ओवरी सिस्टम है वो इस टाइम पे स्टार्ट हो जाएगा। जो स्पाइनल कॉर्ड है और जो ब्रेन है वो भी जैसे फंक्शनिंग जो है उसकी वो स्टार्ट हो जाएगी। इस वीक के अंदर जो बेबी का ईयर डेवलपमेंट है वो उतना नहीं हुआ है कि वो हमें सुन सकता है, वो हमें नेक्स्ट मंथ से सुन सकता है, लेकिन इस मंथ, इस वीक के अंदर बेसिकली वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके अलावा बेबी के अंदर की जो मूवमेंट्स हैं वो हो रही हैं, लेकिन एज ए मदर because कि ही और she is so tiny तो हमें अभी कुछ फील नहीं होगा, लेकिन मूवमेंट स्टार्ट हो चुकी हैं। और अगर हम जब नेक्स्ट अल्ट्रासाउंड वगैरह के लिए जब जाएंगे तो हमें बेबी डिफरेंट डिफरेंट पोजीशंस के अंदर, अ, दिख सकता है, लेकिन वो अभी इतना ज़्यादा टाइनी है कि डॉक्टर को ही ज़्यादा समझ में आता है। अगर वो डॉक्टर हमें कुछ बताती है तो हम थोड़ा सा उस चीज़ को देख सकते हैं या समझ सकते हैं, लेकिन उतना क्लियरली अभी समझ में नहीं आता है जितना कि डॉक्टर लोगों को समझ में आता है। As a mother point of view से बात करूँ तो 11th week ऑफ प्रेगनेंसी का मतलब है कि हमारा थर्ड मंथ चल रहा है और जो फर्स्ट के थ्री मंथ्स होते हैं उसे फर्स्ट ट्राइमेस्टर कहते हैं। तो थर्ड मंथ के अंदर भी हमें बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। हमारे जो सिम्टम्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा सिमिलर ही होते हैं। वो जो टायर्डनेस होती है, फैटिग होता है, वॉमिट जैसा लगता है। काफ़ी सारे लोगों को थोड़ा सा बेटर फील होने लग जाता है फर्स्ट टू मंथ्स के कंपैरेटिवली, बट मेरे साथ में ऐसा कुछ भी नहीं था। मुझे उतना ही ज़्यादा वॉमिटिंग होती थी, उतना ही ज़्यादा टायर्ड लगता था, कुछ खाने का मन नहीं करता था। मेरा वो सिम्टम भी सेम था। मैं खुद ही सोचती रहती थी कि अब मैं क्या नेक्स्ट खाऊं जिससे कि मुझे वॉमिट ना हो। लेकिन सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम मुझे ये होती थी कि आफ्टर वॉमिट भी पूरे दिन मुंह का टेस्ट एक अजीब सा रहता था, मतलब ना कड़वा ना खट्टा, बहुत ही ज़्यादा ना एक अजीब सा टेस्ट फुल डे मुंह में रहता था, जिसके कारण बहुत इरिटेशन और मूड स्विंग्स होते थे उस टेस्ट के कारण। मतलब कुछ भी खा लो, कुछ भी, चाहे सौंफ खाओ, इलायची खाओ, आंवला खाओ, कुछ भी खा लो, लेकिन जो वो एक गंदा सा टेस्ट जो मुंह में है वो जाता ही नहीं था। एक मैं काम ज़रूर करती थी कि मैं पानी काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में पीती थी, कि पानी तो मैं पीती ही थी, ज़बरदस्ती भी हो चाहे, और पानी पी के मुझे वॉमिट नहीं आती थी एटलीस्ट, मतलब ये अच्छा था। और उसके अलावा थकान भी बहुत लगती थी। हमारे हमने घर लिया था और उसका इंटीरियर चल रहा था, तो जैसे कारपेंटर वगैरह अगर आते थे तो अगर मुझे एक राउंड लगाने के लिए, सामने ही घर था, और अगर एक राउंड लगाने के लिए मुझे जाना पड़ता था या फिर थोड़ा सा वेट करना पड़ता था कि प्लाईवुड वगैरह आ रहा है तो मुझे अगर ऊपर रखवाना है और उसके लिए मुझे सिर्फ बैठना है, उनका वेट करना है, तो वो बैठना भी मेरे लिए इतना मुश्किल हो जाता था कि मेरे को ऐसे लगता था कि काश मैं लेट जाऊं, मतलब कि काश ये कंस्ट्रक्शन वाला घर नहीं हो और यहाँ पे एक बेड हो और मैं वहाँ पे लेट जाऊं। तो इतना ज़्यादा मुझे टायर्ड लगता था उस टाइम पे भी। तो मेरे साथ तो वो चीज़ नहीं थी कि मेरा जो थकावट थी वो उस टाइम तक दूर हो गई थी। जैसा कि अभी हमारा फर्स्ट ट्राइमेस्टर चल रहा है तो इसके अंदर कुछ भी न्यू एक्सरसाइजेज वगैरह अभी नहीं करनी चाहिए, तो मैंने भी कुछ भी न्यू एक्सरसाइज वगैरह स्टार्ट नहीं किया था। एक सिंपल सा जो वॉक था वो अपनी सोसाइटी का वो मैं करती थी, और वो भी मैं बहुत ही ज़्यादा टाइम लगा के करती थी, बहुत ही स्लो स्लो, थकी थकी सी, बीच में एक बार बैठ जाना, इस तरीके से मैं वॉक करती थी। और वो भी मैं वैसे ही चली जाती थी कि थोड़ी फ्रेश हवा मिलेगी इसलिए। आ, उसका भी कुछ रेगुलर नहीं था कि मैं डेली ही जा रही थी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। और उसके अलावा जैसे कि विटामिन सी अगर हम लेते हैं, चाहे हम संतरे के थ्रू लें या कैसे भी लें, तो वो हमारे लिए उस टाइम पे सही रहता है। ऑरेंज जूस लें या फिर नींबू पानी लें, क्योंकि विटामिन हमारी स्किन के अंदर बहुत ही ज़्यादा चेंजेस हो रहे होते हैं जो कि आफ्टर प्रेगनेंसी ठीक हो जाते हैं, लेकिन एक बार आप उसका टेंशन मत लेना।
कोकोनट ऑयल लगा लो, वैसलीन लगा लो, विटामिन सी वगैरह नेचुरल तरीके से खा लो, सप्लीमेंट्स तो मैं इतना ज़्यादा बिलीव नहीं करती हूँ। और उसके अलावा जैसे कि मैं उस टाइम पे क्या करती थी, मैंने अपने टमी के ऊपर कोकोनट ऑयल लगाना स्टार्ट कर दिया था, जबकि मेरी डॉक्टर ने कुछ बायो ऑयल्स वगैरह मुझे रिकमेंड किया था मार्केट का, बट मैं तो उड़ीसा के टाइम पे भी कोकोनट ऑयल लगाया था, तो मैंने इस टाइम पे भी कोकोनट ऑयल लगाना स्टार्ट कर दिया था। तो फिर ये था मेरा Week 11 का प्रेगनेंसी का एक्सपीरियंस, बेबी के ग्रोथ के हिसाब से भी मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया। Week 11 के अंदर मेरा तो नोजिया वगैरह कम, मतलब कम नहीं हुआ था, बिल्कुल भी कम नहीं हुआ था। जो मेरी टायर्डनेस थी वो भी सेम ही थी और ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था कि मुझे मतलब कि थोड़ा बेटर फील हो रहा हो या कुछ भी हो। अ, उतना ही ज़्यादा मुश्किल था Week 11 भी जितना कि Week 10 था। अ, तो अ, लेकिन ऑफ कोर्स कि वो रेस्ट करके उसको पूरा किया जा सकता है कि आप रेस्ट कर लो और इतना ज़्यादा सोचो नहीं, और अगर आपकी बॉडी आपको बोल रही है कि आप रेस्ट करो तो रेस्ट कर लो, तो वो चीज़ तो फिर मैंने की थी कि मैंने रेस्ट किया। तो चलो मैं अब आपके साथ में नेक्स्ट शेयर करूँगी कि Week 12 का प्रेगनेंसी का जो है वीक है वो कैसा रहता है। तो तब तक के लिए bye, thank you for watching my video and please share these videos जो कि आपके घर के अंदर अगर कोई प्रेग्नेंट है तो।